हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप सबसे पहले TREND को IDENTIFY करोगे और उसके बाद उससे आप कैसे PROFIT बना सकते हो। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लोगों को क्या होता है कि वो सही TREND को IDENTIFY नहीं कर पाते हैं, वो एग्जैक्टली नहीं पकड़ पाते हैं कि ये डाउन TREND है या अप TREND है। अगर पकड़ भी लेते हैं वो TREND के अगेंस्ट जाने की कोशिश करते हैं और एज ए रिजल्ट उनको नुकसान उठाना पड़ता है। तो सबसे पहले आपको TREND को IDENTIFY करना, TREND को अगर आपने IDENTIFY कर लिया तो आपका थर्टी टू फोर्टी परसेंट काम वहीं हो गया। उसके बाद आप सही तरीके से इंप्लीमेंट करके वहां से आप PROFIT बना सकते हो TREND को फॉलो करते हुए। चलिए इस वीडियो हम सीखते हैं कि कैसे हम TREND को IDENTIFY करके वहां से हम PROFIT बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका आईसीआईसीआई बैंक का आवरली चार्ट है। तो इसके बेसिस पे आप किसी भी टाइम फ्रेम में ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप लोअर टाइम फ्रेम में जाएंगे तो आपका ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल थोड़ा सा कम हो सकता है, तो उस बात को आपको ध्यान में रखना होगा। वैसे आवरली चार्ट में आप इसका परफेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके इस्तेमाल आप टू आवर, फोर आवर या फिर डेली चार्ट में भी कर सकते हैं। तो अपने हिसाब से आप टाइम फ्रेम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आवरली टाइम फ्रेम में आ रहे हैं। तो सबसे पहले हमने एक इंडिकेटर का इस्तेमाल किया है, उस इंडिकेटर का नाम है सीसीआई। सीसीआई का मतलब होता है कमोडिटी चैनल इंडेक्स। तो ये एक इंडिकेटर है जिसका जनरली लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन ये पावरफुल इंडिकेटर है जिसके बेसिस पे हम काफ़ी हद तक TREND को IDENTIFY कर सकते हैं। लेकिन इसके बेसिस पे जो जनरल ट्रेड किया जाता है, जो ट्रेडिशनल मेथड है ट्रेड करने का, उसका हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि कोई भी इंडिकेटर का ट्रेडिशनल मेथड यूज करके हम PROFIT नहीं बना सकते हैं। वहाँ पे मल्टीपल टाइम हमें फॉल्स सिग्नल मिलेगा और हम फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, क्योंकि हमें कई बार लॉसेस उठाना पड़ेगा। तो ट्रेडिशनल मेथड क्या है सबसे पहले वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो इसके लिए क्रूशियल लेवल आता है, सबसे पहले आपका एक आता है नीचे में माइनस हंड्रेड का लेवल और ऊपर में आपका हंड्रेड का लेवल। यही दो लेवल इसके लिए काफ़ी क्रूशियल है। अब ट्रेडिशनल मेथड क्या है कि अगर ये हंड्रेड के ऊपर जाता है तो यहाँ पे जनरली लोग बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करते हैं, और अगर ये माइनस हंड्रेड के नीचे आता है तो जनरली लोग इसको सेल करना प्रेफर करते हैं। लेकिन यहाँ पे हम ये वाला यूज नहीं करेंगे। अब यहाँ पे आपको रेड लाइन और ग्रीन लाइन दिख रहा होगा। ये रेड लाइन जो है वो आपका हंड्रेड का लेवल डिनोट कर रहा है और ये जो ग्रीन लाइन है वो आपका माइनस हंड्रेड का लेवल डिनोट कर रहा है। यानी जो ट्रेडिशनल मेथड है, प्राइस जैसे इसके नीचे आया यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, सेल साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे, और जैसे इसके ऊपर आया हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। लेकिन अगर आप देखोगे तो कई बार देखें यहाँ पे हम मल्टीपल टाइम दो बार ट्रैप में फंस सकते थे क्योंकि इसके नीचे गया और सेल करते तो ट्रैप में फंस सकते थे। इसी तरीके से यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कई बार यहाँ पे हम ट्रैप में फंस सकते हैं इसके बेसिस पे अगर हम ट्रेड करेंगे तो। तो इसलिए हम इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं करेंगे, यहाँ पे हम कुछ अलग क्राइटेरिया फाइंड करेंगे। यहाँ पे हमने कुछ अलग सेटिंग्स इसका चेंजेस किया है, मॉडिफिकेशंस किया है उसमें, उस मॉडिफिकेशन को चलिए समझते हैं। लेकिन उस मॉडिफिकेशन को समझने के लिए यहाँ पे हमें एक और चीज़ की ज़रूरत होगी जो कि हमें हर एक वीडियो में ज़रूरत पड़ता है, एक क्रूशियल सपोर्ट और रेसिस्टेंस लेवल हमें यहाँ पे IDENTIFY करना होगा। तो जो सपोर्ट और रेसिस्टेंस लेवल हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग वाला IDENTIFY करना है, उसके लिए हमें कहाँ पे जाना पड़ेगा, डेली चार्ट पे जाना पड़ेगा। हम ट्रेड नहीं लेंगे डेली चार्ट पे, हम इसलिए जाएंगे क्योंकि वहाँ पे हमें सपोर्ट और रेसिस्टेंस लेवल IDENTIFY करना। तो चलिए हम इसके डेली चार्ट पे आ जाते हैं आईसीआईसीआई बैंक के। तो देख सकते हैं आईसीआईसीआई बैंक का डेली चार्ट है। यहाँ पे बस हमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल IDENTIFY करना, उसके बाद डेली चार्ट का और कोई काम नहीं है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि प्राइस आपका इस लेवल करीब नीचे आ जा रहा था, मतलब ये लेवल आपका इनिशियली में रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था। अब जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, इसके बाद ये क्या बन गया, इसके बाद ये आपका रेसिस्टेंस सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। मतलब यहाँ पे अभी प्राइस ट्रेड कर रहा तो ये लेवल आपका सपोर्ट के रूप में काम कर रहा, तो यहाँ पे मुझे अपना सपोर्ट लेवल मिल गया। और एट द सेम टाइम ये लगभग आपका ऑल टाइम हाई के करीब गया था, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा रेसिस्टेंस लेवल बन जाएगा। तो यहाँ पे हमें काफ़ी क्रूशियल रेसिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल मिल गया। अब इसी रेसिस्टेंस और सपोर्ट लेवल को हम कहाँ पे ड्रॉ करेंगे, आवली चार्ट में हम ड्रॉ करेंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं आवली चार्ट पे, क्योंकि यहाँ पे हमने रेसिस्टेंस और सपोर्ट फाइंड कर लिया। तो देख सकते हैं ये जो लेवल है ये हमारा रेसिस्टेंस के रूप में काम करेगा और ये जो लेवल है ये हमारा सपोर्ट के रूप में काम करेगा। काफ़ी क्रूशियल और काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है। अब हम इसके बेसिस पे मॉडिफिकेशंस करके क्या ट्रेड लेंगे ये थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है। तो सबसे पहले हमें क्या देखना है कि प्राइस आइदर आपका रेजिस्टेंस के करीब होना चाहिए या फिर सपोर्ट के करीब होना चाहिए। तो ये लेवल के बाद हमने क्या IDENTIFY किया, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ ही किया है। तो हम इसके बाद का देखेंगे कि इसके बाद हम कैसे इसके बेसिस पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। इसके बाद प्राइस आपका नीचे आया और वापस से आपका रेजिस्टेंस लेवल के करीब यहाँ पे गया है। तो जब प्राइस आपका कहाँ पे हो, रेसिस्टेंस के करीब हो, नियर रेसिस्टेंस हो, तो उस टाइम पे हमें क्या देखना, उस टाइम पे हमें एक चीज देखना है कि जो सीसीआई है यानी कमोडिटी चैनल इंडेक्स है वो आपका 100 से एबव है या नहीं है, यानी ये रेड लाइन से ऊपर है या नहीं है। आप यहाँ पे मॉडिफिकेशंस करके इसमें भी आप 100 के लेवल को रेड कर सकते हैं और माइनस हंड्रेड के लेवल को ग्रीन कर सकते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो यहाँ पे अगर हम गौर करें तो देख सकते हो जो सीसीआई है आपका वो 100 से एबव हमें दिख रहा है, मतलब यहाँ पे अब हम अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। सबसे पहले दो काम देखना है, रेजिस्टेंस लेवल के करीब होना चाहिए और सीसीआई 100 से एबव होना चाहिए। अब उसके बाद प्राइस यहाँ से हमें रिवर्सल दिखना चाहिए, यानी रेजिस्टेंस लेवल करीब से प्राइस नीचे जाना चाहिए और at the same time CCI भी क्या होना चाहिए, इस 100 के लेवल को ब्रेक करके नीचे जाना चाहिए। तो जैसे ही दोनों काम होगा, सीसीआई आपका 100 के लेवल को ब्रेक करके नीचे जाएगा और यहाँ पे भी हमें रिवर्सल दिखेगा। हम क्या करेंगे, हम सेल साइड की तरफ अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। रेजिस्टेंस लेवल करीब प्राइस होना चाहिए, प्राइस यहाँ से रिवर्सल यानी नीचे साइड की तरफ जाना चाहिए और जब ये रेजिस्टेंस लेवल करीब होगा सीसीआई 100 से एबव होना चाहिए और जब ये नीचे जा रहा होगा तो सीसीआई भी 100 के लेवल को ब्रेक करके नीचे जाना चाहिए। जब ऐसा कंडीशंस होगा तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और यहाँ पे देखिए ये वाला काम हुआ भी है। अब इसी कैंडल पे सीसीआई क्या किया, 100 के लेवल को ब्रेक करके नीचे आ गया। तो ये कैंडल जैसे ही क्लोज होगा यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। सेल साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। ये जो हाईएस्ट पॉइंट है हमारा एसएल के रूप में काम करेगा, यानी तो और सेफ जाना है तो इसको भी एसएल के रूप में रख सकते हैं अगर एसएल आपका ज़्यादा बिग नहीं हो रहा है तो। लेकिन सटीक जो एसएल है अभी का जो हाईएस्ट पॉइंट बना ये हमारा परफेक्ट एसएल बन जाएगा। उसके बाद ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस बन जाएगा और उसके बाद ये जो लेवल है ये हमारा सेकेंड टारगेट प्राइस बन जाएगा। तो इस तरीके से आप प्रीवियस स्विंग हाई और स्विंग लो के बेसिस पे अपना टारगेट प्राइस सेट कर सकते हैं और उसके बाद थर्ड टारगेट प्राइस जो हमारा सपोर्ट लेवल है ये भी हमारा बनता हुआ दिख जाएगा थर्ड टारगेट प्राइस। तो इस तरीके से हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं सेल साइड की तरफ। अब यहाँ पे हम सपोर्ट लेवल करीब अगर प्राइस आता है तो हम यहाँ पे कैसे ट्रेड लेंगे, इसी के जस्ट अपोजिट यहाँ पे हम ट्रेड लेंगे। और एक और काम आप यहाँ पे कर सकते हैं कि प्राइस जैसे ही आपका सपोर्ट के करीब आया, या नहीं तो हमने यहाँ पे जो ट्रेड इनिशिएट किया था वो हमने इस लेवल करीब ट्रेड किया था और जैसे ही ये ग्रीन लाइन को ब्रेक करके नीचे आया तो इस ग्रीन लाइन को हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ट्रेलिंग एसएल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस ग्रीन लाइन को हम ट्रेलिंग एसएल कर लेंगे। अब प्राइस जैसे ही इसके करीब आया तो यहाँ पे अपना हम प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं या फिर हम यहाँ से एग्जिट निकल सकते हैं, एग्जिट हो सकते हैं। तो यहाँ पे मल्टीपल तरीका है। अब देखिए प्राइस यहाँ पे आपका सपोर्ट के करीब आया। अब जब प्राइस आपका सपोर्ट के करीब हो तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, यहाँ पे हम देखेंगे कि जो सीसीआई है वो आपका माइनस हंड्रेड से नीचे होना चाहिए। तो क्या यहाँ पे माइनस हंड्रेड से नीचे है? अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो देख सकते हैं इस लेवल करीब जब आया है तो ये आपका माइनस हंड्रेड से नीचे है। अब दूसरा पॉइंट क्या देखना है कि जब प्राइस सपोर्ट से रिवर्सल ले रहा है यानी सपोर्ट से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है तब सीसीआई क्या होना चाहिए, माइनस हंड्रेड के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलना चाहिए। इस कंडीशन माइनस हंड्रेड के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो इसके बेसिस पे ट्रेड कैसे लेना है, अगर हमें प्राइस रेजिस्टेंस लेवल करीब दिखे तो सीसीआई 100 से एबव दिखे, और जब प्राइस यहाँ से नीचे जाए तो ये भी 100 के लेवल को ब्रेक करके नीचे जाएगा तो हम ट्रेड लेंगे। और जब प्राइस आपका सपोर्ट के करीब हो तो सीसीआई आपका माइनस हंड्रेड से नीचे होना चाहिए, और जब प्राइस यहाँ से आपका रिवर्सल लेके अपसाइड की तरफ जा रहा तब सीसीआई आपका माइनस हंड्रेड के लेवल को ब्रेक करके ऊपर आए। तो जैसे इसके ऊपर आएगा हम यहाँ पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर लेंगे। तो देखते हैं कि इस कैंडल पे ऊपर आया कि नहीं आया, इस कैंडल पे नहीं आया, अगले कैंडल पे यहाँ पे हमें इसके ऊपर आता हुआ दिखा। तो ये वाला कैंडल जैसे ही क्लोज होगा, यहाँ पे क्लोज दिया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे किस तरफ, बाई साइड की तरफ। ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा और पहला टारगेट हम इस पॉइंट को रखेंगे और उसके बाद हम अगला टारगेट इस पॉइंट के ऊपर रखेंगे और फिर ये हमारा टारगेट प्राइस हो जाएगा। तो ये पोजीशंस अभी हमारा ओपन है या नहीं, तो अगर आपको डर लग रहा है तो इसी लेवल के आसपास आप अपना PROFIT बुक कर सकते हैं। इस लेवल करीब आए या फिर यहाँ से नीचे आने लग गया या फिर इस लेवल के आसपास भी आप यहाँ पे निकल सकते हैं, थोड़ा बहुत आपको लॉसेस भी उठाना पड़ सकता है, लेकिन ये आपका काफ़ी सटीक ट्रेड बना के देता है। तो इस तरीके से हम कमोडिटी चैनल इंडेक्स के बेसिस पे हम TREND को IDENTIFY करते हुए उससे PROFIT बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देखते हैं जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। अब हम यहाँ पे आ गए किस पे, एचडीएफसी बैंक के आवरली चार्ट पे। अब हमें कमोडिटी चैनल इंडेक्स का इस्तेमाल कैसे करना समझ में आ गया। बस यहाँ पे हमें देखना है सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल IDENTIFY करना है कि हमारा सपोर्ट लेवल कहाँ पे है और रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पे। उसके लिए मैंने क्या बोला था कि सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल IDENTIFY करने के लिए हमें चलना पड़ेगा डेली चार्ट पे। तो यहाँ पे हम आते हैं एचडीएफसी के डेली चार्ट पे, तो देख सकते हैं ये आपका एचडीएफसी का डेली चार्ट है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो देख सकते हैं ये लेवल आपका इनिशियली में रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, फिर इसको ब्रेक करके ऊपर निकला तो रेजिस्टेंस सपोर्ट बन गया, फिर नीचे आ गया तो फिर आपका ये रेजिस्टेंस के रूप में काम करे, फिर यहाँ से ये आपका सपोर्ट बन गया। तो अभी रिसेंट ये हमारा सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है क्योंकि ये लेवल मल्टीपल टाइम्स अपना फॉर्म चेंज किया है, सपोर्ट रेजिस्टेंस सपोर्ट रेजिस्टेंस। उसके बाद ये जो लेवल है यहाँ से प्राइस आपका रिवर्सल दिखा दिया, यानी ये लेवल हमारे लिए क्या काम कर रहा है, रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। तो हमें यहाँ पे इस पॉइंट के करीब अपना रेजिस्टेंस लेवल मिल गया और उससे पहले हमारा यहाँ पे सपोर्ट लेवल मिलता हुआ दिख गया। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल IDENTIFY कर लिए। चलिए अब हम डेली चार्ट पे आते हैं। तो हमें इसी लेवल के आसपास क्या मिल गया था, रेजिस्टेंस मिल गया था और इससे पहले हमें सपोर्ट मिल गया था। तो मतलब इसके बाद हमारे पास रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल अवेलेबल है। इसके बाद हम सीसीआई को यूज करते हुए ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका रेजिस्टेंस लेवल के करीब आया है, तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, सीसीआई 100 से एबव है या नहीं है। देख सकते हैं 100 से एबव है। प्राइस जब नीचे जा रहा है तो सीसीआई भी आपका 100 के बिलो जाना चाहिए, 100 के बिलो यहाँ पे गया तो इसी कैंडल के आसपास हम सेल साइड की तरफ पोजीशन इनिशिएट करेंगे। फर्स्ट टारगेट प्राइस ये, और उसके बाद भी आप चाहे तो ट्रेलिंग एसएल के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप आसानी से ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल करीब आया, सीसीआई आपका इससे पहले भी यहाँ पे 100 से ऊपर आया था, तो जैसे ही यहाँ पे आपका 100 से नीचे गया, यहीं पे हम क्या करेंगे, थोड़ा अर्ली यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा और जो प्रीवियस लो है ये हमारा टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा। तो यहाँ पे टारगेट प्राइस हिट नहीं किया, अल्टीमेटली हमारा इसके करीब आपके टारगेट प्राइस हिट किया है। तो उसके बाद भी देख सकते हैं मल्टीपल टाइम ये यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल करीब आया है, तो देख सकते हैं यहाँ पे भी हम इसी तरीके से सीसीआई आपका 100 से नीचे जा रहा है तो हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से मल्टीपल टाइम आप सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। यहाँ पे भी देख सकते हैं सपोर्ट लेवल के करीब ही है आपका आता हुआ दिखा और यहाँ पे सीसीआई आपका 100 से सीसीआई आपका माइनस हंड्रेड के नीचे के करीब दिख रहा है। तो यहाँ पे भी जैसे इसके ऊपर आया तो हम यहाँ पे बाय पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो कमोडिटी चैनल इंडेक्स है उसके बेसिस पे आप यहाँ पे TREND को IDENTIFY करते हुए ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, ट्रेड लेना आप सीख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको इस तरीके से टेक्निकल एनालिसिस सीखना है कि कैसे हम सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ कर सकते हैं और आपको फ्रॉम बेसिक टू एडवांस सीखना है, यानी स्टॉक मार्केट में अगर आप नए हैं और आपको बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सारा कुछ सीखना हो तो उसके लिए हमने कोर्स डिजाइन किया। आपको हमारा मोबाइल ऐप equity2commodity को डाउनलोड करना प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहां पे आप जाके हमारा पूरा बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक कोर्स डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा टॉपिक स्पेसिफिक यानी एफएनओ के लिए अलग से कोर्स है, बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक, चार्टिंग पैटर्न के लिए अलग से कोर्स है, कैंडल स्टिक के लिए अलग से कोर्स है, टेक्निकल एनालिसिस के लिए अलग से कोर्स है और ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के लिए भी अलग से कोर्स है। तो सारा कुछ वहां पे आपको मिल जाएगा। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स पे विजिट जरूर कीजिए, पसंद आता है तो आप उसको इनरोल कर सकते हैं। और ये सारा कोर्स देखने के बाद आप यहाँ पे एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, यानी खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं, चाहे ऑप्शंस में हो या फिर फ्यूचर्स में हो, और आप इसको एज ए कैरियर के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से हमने सारा कुछ आपको गाइड किया है। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को विजिट जरूर कीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से हमने सीसीआई को यूज करते हुए और at the same time support और रेजिस्टेंस लेवल को यूज करते हुए कैसे हमने TREND को IDENTIFY करके यहाँ पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट किया और यहाँ पे जो हम बाई साइड की तरफ भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं और सेल साइड की तरफ भी जा सकते हैं। तो सबसे पहले हमें सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल IDENTIFY करना होगा और वहीं पे ट्रेड लेना होगा। इसका जो ट्रेडिशनल मेथड है कि भाई अगर ये 100 से ऊपर गया तो अप TREND है तो बाई कर लो, आप बहुत ज़्यादा लेट हो जाते हैं इसके ऊपर बाई करने के, और माइनस हंड्रेड के नीचे गया तो आप सेल कर दो। तो ऐसे करोगे तो आप बहुत ज़्यादा लेट हो जाते हो, बहुत बार ट्रैप में फंसोगे। तो इसलिए ये काम नहीं करना है। जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया कि सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल IDENTIFY करके उसके बेसिस पे आप ट्रेड करके सीसीआई का यूज कर सकते हो। सो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो आगे भी बनाएं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।